मैंने अभी तक चाननी चोक में 160 से भी ज़्यादा वीडियो बना दी हैं सूट साड़ी लहेंगा कुड़ती गाउन के उपर मेंसे ज़्यादा तर जो मेरी वीडियो है वो सूट के उपर है और 99% सारी मैंने होलसिल के उपर बनाई है तो ओविसली कि ये बिजनेस परफस के लिए वीडियो बन रही है सारी जोबी है ताकि जो आप लोग विवर्ज हैं आप एंड यूजर ना बनो उस चीज को लेके आप उस चीज को ऐसे बिजनेस में कनवर्ट कर सको बहुत सारी चीजे हैं जो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वीडियो के थमनेल से आपको पता लग गया होगा वीडियो के टाइटल से पता लग गया होगा काफी दिनों से मेरा भी मन था कि मैं इस तरह की एक वीडियो बनाऊ और यह जो वीडियो बन रही इस टाइम इस तरह से बनाने का मूड मेरा बिलकुल भी नहीं था लेकिन टाइम की शोर्टेज इतनी है मेरे पास की मुझे घर में बैटके ये वीडियो बनानी पड़ रही है बाकी सबसे पहले मैं आपके कोशन्स लेता हूँ जो आप ज्यादतर हर वीडियो में मेरे वाटसेप पे यूट्यूब के कमेंट पे काफी जगे पे आप मुझे से पूछते हो तो स्पेशली ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है जो की स्टार्ट अप करना चाहिए अगर आप पहली बार ये मेरी वीडियो देख रहे हैं तो हम आपको सभी को बता दो मैं सिर्फ मार्केट के उपर वीडियो बनाता हूँ जिसमें की सूर्स के उपर मेरा मेन फोकस से 20,000 तक भी होते हैं जिसमें वनपीस आजाते हैं वनपीस जिसे गवन बोलते हैं इस वीडियो में मैं तीन बातों को आपसे डिस्क्राइब करूंगा एक तो आपके बहुत जादा कमेंट आते हैं कि रिटेल मार्केट की वीडियो बनाओ रिटेलर्स के लिए कुछ तो मैं रिटेल के लिए आपको बता दूँ मेरी एक वीडियो आएगी 13 अगस्त को अभी जो अपकमिंग है 13 अगस्त को एक वीडियो आएगी उस दिन मंडे है 13 अगस्त वाली वीडियो आप जरूर देखना टोटली वो 100% रिटेल की होने वाली है और वो कई ऐसी वैसी वी और इसे आपके पर हैं जिन जिन से मैं जुड़ा हूं जिन जिन के पास मैंने जाकows बनाई है ऊसके अलावा कुछ ऐसे दुकानदार जिनके मैं नहीं बनाई लेकिन वो बहुत अच्छी तरह से जानते हैं मुझे सूरत के मिल वाले जानते हैं एहमदाबाद है, जैदपूर है, जैपूर है, जोदपूर है काफी जगह से मेरे जो मैनुफेक्टरर मुझे से जुड़े होए हैं तमिल नाडो से भी हैं, मेरट से भी हैं काफी जगह से manufacturer हैं जिनके पास जो मेरे regular touch में है वो मुझे काफी thanks भी करते हैं क्योंकि जब चाननी चोक में wholesale का business बढ़ा है तो पीछे से उनकी भी जो sale बढ़ी है तो directly and directly काफी तरह से लोगों ने में से interact करा है तो मैं उन सभी को सबसे पहले तो धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे अपनी दुकान के अंदर आने का मोका दिया उससे बड़ा धन्यवाद मैं आप सभी लोगों को देना चाहता हूँ कि आपने मेरी वीडियो को पसंद करा है इतना और काफी अच्छे वीउस भी आते हैं उस पे और उससे भी सबसे बड़ी बात है एक ट्रस्ट है जो कि मेरे और आपके बीच में बना है और मैं उसी ट्रस्ट की वज़े से ही आज यहाँ पर पहुंचा हूँ आपके सामने इस तरह की वीडियो बना रहा हूँ शायद काफी लोग हैं जो मुझे मार्केट में मिलते हैं कुछ तो काफी एक्साइटमेंट से मिलते हैं कि जैसे कि ऐसे सेलिब्रिटी मुझे ट्रीट करते हैं हला कि देखो मैं सिर्फ अपना एक काम कर रहा हूँ और मेरा बेस्ट करने की पूरी कोशिश है कि मैं आपको अच्छी सी अच्छी जगे दिखा हूँ अगर मैं कुछ इस वीडियो के जरी आपको दिखा रहा हूँ तो आपका कुछ उसमें फायदा हो सके आप अगर बिजनेस कर रहे हैं बहुत से ऐसे लोग हैं जो बिजनेस करना चाते हैं लेकिन उनको नौलिज बिल्कुल भी नहीं है फैब्रिक की तो फैब्रिक की नौलिज मैं इस वीडियो में आपको जरूर दूँगा प्लस में रिटेल की मैंने बताई दिये 13 अगस्त को एक वीडियो आने वाली है जो आप जरूर देखना और राहुल बागडी 13 अगस्त वीडियो इस तरह से आप उसको सर्च भी करोगी तो वीडिय मिल जाएगी कौन सी दुकान की होगी कौन सी जगह पे होगी क्या चीज़ होगी सारी उसमें 13 अगस्त में ही आपको पता लगेगा इसके लावा मुझे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पे आप फॉलो करने लग जाना क्योंकि आभी तक मैं ज्यादा इस पे फोकस नहीं कर इस वीडियो में प्रोमोट करता हूं कि आप उस दुकान वह वाली बेस्ट है तो आप जाहिर से बात है कि वह दुकान दार भी इस वीडियो को देखेगा तो उसके हो सकता है भाव भढ़ जाए कि मैंने जब डारेटली उसका नाम ले दिया तो अब तो मैं कोई भी चीज क से पर प सर्वाइन की बैस है यह से कसरह ये 3 चीज़ है जो मैं जो नए इस वाल 예कान स्टार्ट कर रहें मैं बिल्कुल भी नहीं कहता कि आप क्रेंड़ और पी सी को खरीदे PC में बोटम भी आती है जिसको सलवार बोलते हैं PC में सूट भी आते हैं शाइनर PC होती है काफी लो ग्रेड की PC होती है हाई ग्वालिटी की PC भी होती है कहीं बार इस तरह की PC मुझे मिलती है स्टाइम पे आपको क्रेब बेचना है तो क्रेब बीचो देखो बिखता सब कुछ है क्रेब है इंडो है यह जो है पत्री बजार में जैसे की अश्ण immersion दाशी कम्रीक में अधाज और जाती है Camry में, उपर में 600, 700, 800 रुपे तक की भी Camry चल जाती है, वो उसके अपर depend करता है की work कैसा है, उसमें hand work है, printed है, plaza है, उसमें क्या चीज है, उसमें माईने रखती है, Camry के बाद आता है 100% cotton है, मैं सिर्फ एक exact वो चीज नहीं बतारा हो सकता है, थोड़ा वो जिसमें अलग भी हो मैं जो मुझे experience हुआ है चाननी चोक से जो मुझे experience हुआ है मार्किट से वो चीज मैं आपसे share कर रहा हूँ Camry को आप जरूर खरिद लो आख बंद करके खरिद लो कोई दिक्कत ने आएगी cotton में Glace है, Rion है उसके बाद जो चंदेरी थोड़ा अलग फैबरिक हो जाता है थोड़ा शाइनर पार्टी वर लुक में आ जाता है Rion है, Rion में प्लाजो आएंगे semi-stitch जो चीजे होती है और काफी चीजे आते हैं उसमें कुडूती टाइप के प्लाजो के साथ होते हैं शरारा, गरारा यह सब होते हैं, cotton में भी होते हैं Shantun दो-तीन तरह की होती हैं, एक तो जो low grade Shantun आपको हाथ लगाने से ही पता लग जाएगा उसमें ज्यादा चमक वाली जो होती है Shantun, ज्यादा जो जट के जो 500-600 वाले जो सूट होते हैं उसमें Shantun वैसे मिलती है, Shantun उपर वाली quality में मिलती है, जो 1000-2000 की जो सूट होते हैं उसमें 11-12-12 की जो Shantun होती है, उसकी quality काफी अच्छी होती है प्योर के दुपटे जो जहाँ पे आ जाते हैं, वो सूट महेंगे हो जाते हैं अच्छा महेंगे सूट और सस्ते सूट इसमें भी आपको confusion है कि यह वाला सेम डिजाइन उस दुकान पे तो 500 का मिल रहा था मैंने दूसरी उड़े बनाई है, उस पे 400 का मिल रहा है, तो वो 400 का 500 का क्यो मिल रहा है, वो मैं आपको बताता हूँ फाब्रिक की क्वालिटी, अगर वो 500 वाला सूट केमरिक में होसकता है, 400 का पीषी वाला better 5 में तूइसरा डिजेन वोसकता ही उसके साथ 500 बाला नाजनीन का दुपर्टा हो, उस सस्ते वाले में लेज नहिन लगी होगी तो काफी सारी reasons हैं जिसके वज़े से suits की rate में फर्क आता है उसके अलबा एक ही अलग-अलग company जो suits बनाती है ABCD करके company है और EFGH करके company है दोनों ही company अलग-अलग है अलग-अलग जगे पर एक सूरत है एक हमदावादया कहीं पर भी है वो एक ही design को अपने दोनों अलग-अलग manufacturing के हिसाब से उनको costing लाने में बनाती है कोई उसमें fabric अलग-ध्रेका यूज़ करता है कोई इसमें stitch कम कर देता है stitch के जो thread के work होते है तो ये सारी चीज़े हैं जिसके सूट के जो महेंगा और सस्ता same design में आप देखते हो किसी में शिरोष की work काफी ज़्यादा होता है किसी में back print हो जाता है किसी में back weaving वाला हो जाता है तो काफी सारी चीज़े हैं बाकि cotton में मैंने आपको बता ही थी जो variety होती है इसके अलावाद मसलिन का काफी ज़्यादा आजकल चल रहा है मसलिन के जो garlic item है वो चीज़े काफी चल रही है दुपटे में जिसमें प्योर की दुपटे काफी ज़्यादा है प्योर की दुपटे डालने से ही चीज़े महंगी हो जाती है अगर कोई simple सा सूट है जिसमें रहां केमरी की बात करो जो की 500 रुपटे जो की 500 रुपटे जो में नाजनीन का दुपटे है अगर उसी same सूट में अगर हम प्योर का दुपटा डाल दे तो हो सकता है इससे उपर अगर आपको quality चाहिए तो 600-700 रुपए में जो उपड़ा शुरू हो जाता है उपड़ा की जो range होती है दो हजार तीन हजार रुपए तक साड़े तीन हजार रुपए तक भी wholesale में मिलते है 600-700 रुपए से शुरू होते हैं तो आप idea लगा सकते हो कि fabric में कितना grey मिला हो है grey एक चीज होती है कि जो कच्छा कपड़ा होता है उसमें कितनी percent cotton है कितनी percent इसमें जो है पीसी है synthetic mix है काफी सारी चीज़े उसमें बनती है उस चीज़ को grey बोला जाता है तो फैब्रिक कौन सी मिल से आ रहा है कौन सी किस quality में है उससे भी काफी ज़्यादा फर्क पड़ता है बाकी अभी जैसे अब राखी आने वाली है उसके बाद जो हार आने शुरू हो जाएंगी दिवाली आएगी जो कि हिंदो का सबसे बड़ा तो आरह उस पे काफी ज़ादा और सरतियों में भी शादियों का सीजन भी उस टाइम हो जाता है तो जातर जोर्जट हैवी जो होती है चंदेरी होती है उस टाइम पे cotton थोड़ा सा डाउन हो जाएगा जो है ग्लेस काफी च और कैमरी थोड़ा सा कम हो जाता है और यह लगबक फरवरी तक इस तरह से रहेगा जो ड्रि ऑस्टार को वह सब कम होता चला जाता है उसके बाद पूलन बगएर वह सारी चीज कम हो जाते हैं फिर गर्मियों की त्यारी शुरू हो जाती है होलसेल मार्पिट में तो अब सर्दी आ रही हैं तो आप उस हिसाब से चंदेरी जादा प्रैफर करना इस टाइन पर कोटन भी प्रैफर करन पीसी इंडो और क्रेप को बिल्कुल अवाइड करो चाहिए आप एकस्पिरेंस्ड बंदे हो दो तेन साल से दुकान से ला रहे हो तो भी आप इन चीजों को थोड़ा अवाइड करो सबसे में चीज है आप जहां पर दुकान करोगे अच्छा दुकान करने के भी दो तरीक को इस आप स्टार्ट कर सकते हैं अगर आप प्रोपर एक दुकान ले रहे तो कम स्टम डेढ़ दो लाख रुपया आपको इन्वेस्ट करने पड़ेंगे क्योंकि दुकान में अगर कुछ दिखेगा तो ही दिखेगा चीज़े क्वांटिटी दिखेंगी कोई कस्टमर आए तो एक डिड़ लाख में काफी सारा स्टोक आ जाएगा आपका स्टार्ट अब में और मैं एक बात और कहना चारहूं आपको कि अगर आप दो लाख रुपय इन्वेस्ट कर रहे हो तो उसको पांच सेगमेंट में डिवाइड कर लो पहले दिन जाओ जो कि एक लाख से शु उसको थोड़ा सा बेचने की कोशिश करी पब्लिक का पॉइंट ओफ व्यू देखा कि वो कौन सी चीज पकड़ रहे हैं आप मिक्स में लाओ जैसे की चंदेरी भी लियाओ ग्लेस भी लियाओ प्लाजो में लियाओ अपड़ा में लियाओ अगर हैवी रेंज में चाते हो बैक वर्क भी होते हैं काफी चीजे हैं उसमें इनर के साथ हैं विदाउट इनर हैं और जो है मोडाल में हैं जो कि काफी अच्छी घरलिश आइटम रहती है उसके बाद आपकी जो आसपास की पब्लिक उनको टेस्ट उनका किस तरह का है वो चीज जज करो कि कौन सी चीज पकड़ रहें कौन सी दुकान से आपने प्रचीजिंग करी है वो चीज ज्यादा विकरी है काफी उन चीजों के उपर फोकस करो बीस हजार में से जब चार-पास हजार का कपड़ा बिक्चे तो दूबारा से मार्केट में जाओ फिर बीस हजार का कपड़ा लिक्याओ इस अब एक दो लाग का कपड़ा अगर लाके रख दोगे तो हो सकता है किसी वजह से वो चीज ना चले क्योंकि एक्सपीरियंस एक बहुत बड़ी बात होती है बाकी कुछ जादा मुश्किल नहीं है ट्रेडिंग का काम है कोई इसमें कोई फॉर्मूला नहीं लगका कोई इस रहे के लोग है तो उस तरह के टेस्ट लेके हो पोर्श एरिया है सेक्टर एरिया है आसपस काफी जो है अमीर लोग रहते हैं तो उस तरह से टेस्ट रखो उस चीज में तो थोड़ा सा दुकान का लोग भी उस तरह से बनाओ चीज़े चलेंगी बिकेंगी बिल्कुल बिक को आप उस चीज को अपने आप से ही सोचो कि अगर मैं as a customer एक retail एक single suit किसी दुकान से खरीता हूं और उसको 15-20 दिन बाद ये कहके वापिस देता हूं कि ये अच्छा नहीं लगा या इसमें कोई defect है या defect है तो चलो एक अलग बात है defect फिर भी 10-15 दिन बाद रिटन हो जाता ह है लेकिन defective piece भी अगर आप रिटन कर रहे होंगे उस customer पो उस end user को तो पैसे मिल गए लेकिन आप सोचोगी कि मैं इस piece का क्या करूं या तो आप किसी दूसरे customer को चिपका दोगी उसको कि भई क्या पता उसको defect वो ना दिखे और वो सिलवा ले एक पर suit कट गया सिल गया तो उसके बाद रिटन होई नहीं सकता तो वही सेम चीज आपके उपर भी लागू होगी अगर आप जैसे wholesale में प्रसीजिंग कर रहे हों और यह expect करते हो कि मेरा माल अगर नहीं विका तो कोई दुकांदर उसको वापिस ले लेगा बिल्कुल भी नहीं लेता कोई अगर customer बनान प्रस डिफेक्ट है तो उसको तो अलड़ी पता ही लगए डिफेक्ट है उसको वो चीज या तो अपने लॉस में डालनी पड़ेगी या अगर वो 500 का सूट है तो हो सकते हो सेल में उसको 500-200 का बेचना पड़ेगा तो यह चीज़े होती है जो की return policy है बाकी कोई चीज दुकांदार ने गलत भेज दी अगर आप ऑनलाइन घर में बैठे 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 मुझवारे हो कि आपने order कुछ और करा था दुकांदार ने भेज कुछ और दिया तो आप उस चीज को दुकांदार से बोल सकते हो उसको वापिस करना ही पड़ेगा फिर भी अगर वह यहां से कुछ भी मत करीदो दस जनों को बताओ कि यह दुकांदार इस तरह से करता है यहां से माल मत लेओ लेकिन जैन्वन ही चीज़े बोलना देखो मैं अगर यहां पर आज तक पोचूँ तो मैंने एक एक चीज जैन्वन बताई है तब ही आप लोग का इतना प्यार मु कोशिश करिया है जो चीज मुझे दिख रही है वही मैं उस चीज में बोल रहा हूं तो इसी तरह से आप भी किसी दुकांदार को फेक ना बोलो कि भई वो चीज अगर अची चीज दे रहा है तो उसको वैसी बिलकुल बदनाम ना करो क्योंकि काफी उनकी भी मेहनत जुड आँ और थोड़ा ओर बीच में मसाला इसमें डालों तकी मसाला इंदसेंस की सूर्स में बीच विच में दिखाता रहूं लेकिन थोड़ा टाइम शोटेज की वज़े से मैंने इस तरह से घर पे बैटके उड़े बनाई है फिर मैं सूचा की इंफोर्मेशन ही देनी है जो क अच्छी मिल जाएं तो बाकी जो रिटेल के लिए है चीजें रिटेल की मैं वीडियो एक बनाऊंगा तेरा अगस्त को आप जुरूर देखना उस वीडियो को और राहुल बागली तेरा अगस्त वीडियो करके आप सर्च करोगे तो वीडियो मिल भी जाएगी आपको अभ जगे मुझे मिली है जहाँ पर आप सूट्स, कुड़ती और बैटशीट तीन चीज है उसी एकी सेम जगे पर जहाँ पर पांसो रुपे से लेकर के सूट्स शुरू होते हैं और लगबग तीन हजार रुपे तक के उनकी रेंज आती है रिटेल में कुड़ती में भी ठीक इस तरह से चार्सो पांसो रुपे से शुरू हो जाएंगी और लगब पच्छी सो रुपे तक की कुड़ती जिसमें की काफी बढ़िया ब्रांडड़ चीज़े हैं उसके अलावा जो बैटशीट है वो भी काफी आपको अच्छी जादा मिल जाएं इसिउस इसमें भी आते हैं चुक्कि मैं भोल सेल में टाहूं दुकांदार से विडियो में डाल देता हूं काफी लोग मुझे मिले हैं चानी चौक में लगब 5-6 लोगोंने मुझे बोला है कि रेट डिस्क्लोज ना करो होल सेल में कि वीडियो रिटेलर भी देखता है औ तो रिटेल में आप सो रुपे उपर ले लो, 200 रुपे ले लो हाला कि रिटेलर को इतना आइडिया नहीं हो था कि उन्होंने सेम डिजाइन PC में देखा है और जो खरीद रहा है वो चीज़ ग्लेश में है तो रेट में हही पर फर्क आ जाता है, बाकि मैं कोशिश कर रहा हूँ इस चीज पर भी मैं मार्केट से बात कर रहा हूँ कि रेट को डिस्क्लोज ना करके या एक लिमिटेड रेंज ले ले लें जैसे कि बाकि इसे उपर में ना दिखा हैं क्योंकि एक प्राइवेसी बहुत बड़ी चीज होती है और आप लोगा काफी ड्रस्ट है मेरे उपर तो काफी लोग जो चीज मैं वीडियो में बोलता हूँ मुझे सही भी होती है और उसी इसको सारी जो पब्लिक है जो मुझे जुड़ी हुई है जो वीडियो को देके बिजनेस कर रहे हैं मुझे उसको काफी अच्छे से मानती भी है और समझती यह चीजों को तो ज्यादा इस वीडियो में और कुछ नहीं मैं अगर आपको कोई हैं तो इसी वीडियो में हैस्टेग राहुल बागड़ी करके आप उस कोश्चन को पूछ लीजे मुझसे मैं अगले आने वाली कुछ इसी तरह के वीडियो बनाऊंगा तो उसमें जरूर को कवर भी करूंगा तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही आप मेरे चैनल को इसी त दूर करते रहें मैं जल्दे एक नाइट अपके साथ फिरिसी मिलूंगा जाहें